एक छोटी सी विवाद की चिंगारी हिंसा का रूप कैसे ले लेती है, आइए जानते हैं। बीते दिनों in24news ने एक खबर के जरिए आपको बताया था। दरअसल हम बात कर रहे हैं ठाणे जिले के Bhiwandi इलाके की, जहां गणपति विसर्जन के दौरान पथराव हुआ और उसके बाद माहौल गर्मा गया। इस दौरान कुछ असामाजिक तत्वों ने माहौल बिगाड़ने के इरादे से साजिश रची और गणपति जुलूस पर पथराव कर दिया। वही घटना के बाद पुलिस और प्रशासन भी एक्शन मोड पर नजर आया। वहीं अफसरों ने विवाद को सुलझाने की जिम्मेदारी ली। सांप्रदायिक झड़प की घटना के बाद पुलिस उपायुक्त श्रीकांत परोपकारी का तत्काल प्रभाव से तबादला कर दिया गया। हालांकि उसके अगले ही दिन Bhiwandi में एक बार फिर हिंसा की घटना हुई। यहाँ कुछ अज्ञात लोगों ने एक ऑटो रिक्शा और एक मोटरसाइकिल समेत दो वाहनों को तोड़-फोड़ कर क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना Bhiwandi के शिवाजी चौक पर हुई है। वही सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंची। एसीपी ज्ञानेश्वर चौहान ने कहा कि वो सड़क पर खड़े वाहनों को नुकसान पहुंचाने वाली भीड़ के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। पुलिस ने बताया कि Bhiwandi के शिवाजी चौक इलाके की घेराबंदी कर दी है। कुछ दुकान मालिकों ने अपनी दुकानें बंद कर दी। साथ ही पुलिस ने इस तरह की घटना को अंजाम देने वाले कुख्यातों पर भी नजर रखी है। लेकिन कई बार इन हिंसाओं को अंजाम देने और लोगों को भड़काने के पीछे राजकीय व्यक्तियों का भी हाथ होता है। अब आने वाले समय ही बताएगा कि Bhiwandi पुलिस और प्रशासन शहर को किस तरह से सुरक्षित रखता है और हिंसा में शामिल लोगों को कैसे बेनकाब करता है।